Hello students, welcome back. Hopefully आप सब अच्छे होंगे। तो देखो थर्ड चैप्टर तक जब हमने जो भी स्टडीज करी उसमें हमने ये समझ लिया कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, मेरिट्स क्या होते हैं, डीमेरिट्स क्या होते हैं, चैलेंजेस क्या क्या आपके पास आ सकते हैं। साइड बाय साइड हमने ये भी समझ लिया अब तो कि अलग अलग जो फिलोसोफर्स रहे हैं, ठीक है, या इकोनॉमिस्ट जो रहे हैं या डेवलपर्स जो रहे हैं, उन्होंने क्या क्या थ्योरीज जो है इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में दी है। आज जो चैप्टर स्टूडेंट हमारे पास है इंटरनेशनल बिजनेस का, उसमें हम बात करेंगे कौन कौन से कमर्शियल पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो अगर मैं बुक के अकॉर्डिंग बात करूं तो दिस इज चैप्टर फोर, जिसमें हमें क्या समझना है, जिसमें majorly we will talk about कि जैसे अगर आपने कभी भी सुना होगा कि अगर आप इंपोर्ट वगैरह करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के टाइम पे कुछ तरह के चार्जेस होते हैं जो आपको पे करने होते हैं। कई बार कंट्री इन चार्जेस को वेव ऑफ कर देती है सो दैट जो ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं, जो ट्रेड हो वो स्मूथली कंडक्ट किया जा सके। कई बार कंट्रीज अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू में रह करके कि हमें अपनी कंट्री में प्रोटेक्शन देनी है या फिर हम अपनी कंट्री के ट्रेड को बाहर के ट्रेड से ज्यादा, मतलब पहले चाहते हैं हम अपनी कंट्री का ट्रेड बढ़ाना, तो उसके अकॉर्डिंगली इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर हम लोग उस किसी किसी तरह के चार्जेस वगैरह को अप्लाई करते हैं, ठीक है। वही इस चैप्टर में हमें पढ़ना है कि क्या क्या चार्जेस हैं, कौन कौन से चार्जेस हैं, किस तरीके से चार्ज किए जाते हैं, तब ताकि आप कभी भी कभी देखो एक बात मैं आपको समझा रहा हूं, जो ये चीजें आप पढ़ रहे हो ना, it might seems theory to you, theory जैसा लगता है, लेकिन स्टूडेंट प्रैक्टिकल वर्ल्ड के अंदर यही थ्योरी काम भी आती है, क्योंकि जो आपने पढ़ा होगा तो उससे आप रिलेट कर पाओगे। जब आप कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट देखोगे, उस डॉक्यूमेंट में ये चीज मेंशन देखोगे, then you will be able to recognise कि हाँ आपने ये चीज पढ़ी थी और ये चीज जो है वो इससे रिलेट करती है, राइट। तो चलो थ्योरी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें दे रखा है tariff. तो एक मिनट, देख लो स्लाइड आज कितनी खतरनाक है, खूनखार एकदम स्लाइड, ठीक है। तो सबसे पहले सुनो हम बात करेंगे tariff की, कि tariff क्या है। तो अगर मैं आपसे tariff की बात करूं तो tariff सिंपली मींस होता है टैक्स। तो सवाल ये आता है कौन सा टैक्स? टैक्स तो बहुत सारे होते हैं। स्टूडेंट tariff का मतलब होता है जो इंपोर्ट जब आप करते हो कोई सामान, तो इंपोर्ट के टाइम पे जो भी टैक्सेस दिए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम टैरिफ्स का नाम देते हैं। तो बात ये आती है कि कोई भी कंट्री क्यों चाहेगी कि इंपोर्ट के टाइम पे उनको टैरिफ्स जैसी चीजें इंपोज करे ताकि लोग कम इंपोर्ट कर पाए। रीजन क्या है? देखो एक बात समझना, एक ब्रॉड स्केल पे बात कर रहा हूं। गुड्स को ना हम दो पार्ट में क्लासिफाई कर लेते हैं। एक होते हैं स्टूडेंट कंज्यूमर गुड्स।
ठीक है। एक मैं आपसे कहूँगा प्रोड्यूसर गुड्स, ठीक है। अब ना जो प्रोड्यूसर गुड्स होते हैं वो फर्दर डिवाइड होते हैं कुछ और सब पार्ट्स में, जैसे कि प्रोड्यूसर गुड में कुछ होंगे आपके पास लूज टूल्स के तौर पे और कुछ आपके पास होते हैं जिन्हें हम नाम देते हैं कैपिटल गुड्स। तो अब आप कनेक्ट कर पाए होगे, आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से आप कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स के बारे में पढ़ते आ रहे हो, है ना। अब देखो होता क्या है, हर कंट्री जो है वो अपने पास कंज्यूमर गुड्स भी बनाएगी क्योंकि उसकी पॉपुलेशन को फीड कैसे करेगी। अब ये कंज्यूमर गुड्स को अच्छे से बनाया जा सके, बेटर क्वालिटी का बनाया जा सके, कम से कम इनपुट के साथ बनाया जा सके, उसके लिए आपको कैपिटल गुड्स भी चाहिए, राइट। तो आपको कंज्यूमर गुड्स भी चाहिए होते हैं, आपको कैपिटल गुड्स भी चाहिए होते हैं। जो कैटेगरी होती है कंट्रीज की बेस्ड ऑन देयर परफॉर्मेंस, उसके बेसिस पे हम कंट्री को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। मैंने किसके हिसाब से बोला? Based on their performance. Performance of what? कि किस, किस तरह का इनकम लेवल है, किस तरीके के अपनी पॉपुलेशन के साथ वो रख रखाव करते हैं। तो हम क्या कह सकते हैं, डेवलप्ड। पिछली जो हमने चैप्टर कवर किया था उस चैप्टर में हमने इसकी बहुत थ्योरी पढ़ी कि डेवलप्ड कंट्रीज के साथ ट्रेड ऐसे हो सकता है, डेवलपिंग कंट्री के पास स्पेशलाइजेशन नहीं है, आप कनेक्ट कर पा रहे होगे। तो डेवलप्ड होती है। फिर कैटेगरी आती है आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग डेवलपिंग की, और फिर कैटेगरी आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग आती है अंडर डेवलप्ड, है ना। अब तीनों कंट्री में एक चीज तो कॉमन है कि ये तीनों कंट्री कंज्यूमर गुड्स तो बनाएँगी ही बनाएँगी। हर कंट्री कोशिश करती है कि वो कंज्यूमर गुड्स अपने देश में ही बनाए, क्योंकि देखो ना स्टूडेंट, सोच के देखो कैसा लगेगा कि हर छोटी चीज के लिए आपको इंपोर्ट ही करना पड़ रहा है, है ना। कि कपड़ा चाहिए इंपोर्ट करो, खाना चाहिए इंपोर्ट करो। तो कोई भी कंट्री कोशिश करती है, टारगेट करती है सेल्फ सफिशिएंसी, ठीक है। हर कंट्री के जो प्लानिंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उन प्लानिंग ऑब्जेक्टिव्स में एक ऑब्जेक्टिव होता है सेल्फ सफिशिएंसी का, कि जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके हमारी जो कंट्री है वो केपेबल होनी चाहिए इतने गुड्स बना लेने में कि हम अपनी कंट्री के अंदर ही सारा काम कर सकें। तो every country targets for self sufficiency, ठीक है। अब बात सुनो, सेल्फ सफिशिएंसी में चाहे अंडर डेवलप्ड हो चाहे डेवलपिंग हो, ये दोनों कंट्रीज कंज्यूमर गुड्स तो अपने देश में बना ही लेती हैं, और इसीलिए ज्यादातर कंज्यूमर गुड्स के इंपोर्ट के ऊपर ये कंट्रीज क्या लगा देती हैं, ये कंट्री इंपोज करती हैं import tax, which means tariff, consumer goods के ऊपर। ध्यान समझना क्यों, क्योंकि कैसा लगेगा कि मैं कह रहा हूं कि मुझे यार, मुझे ना ये नोटपैड चाहिए, लेकिन ये नोटपैड भी मैं यूएसए से मंगवा रहा हूं, ठीक है। कैसा लगेगा कि भाई मुझे मान लो मैंने कहा कि मुझे कोई ये पेन स्टैंड चाहिए, और सॉरी पेन स्टैंड कह रहा हूँ, सॉरी मोबाइल स्टैंड चाहिए, और ये मोबाइल स्टैंड भी मैं क्या कर रहा हूँ, इंपोर्ट कर रहा हूँ। तो ये तो शो करता है कि मेरी कंट्री जो है कितनी वल्नरेबल सिचुएशन में है, राइट। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट ये छोटी छोटी चीजें भी तुम नहीं बना सकते।
तो अगर तुम हर चीज इंपोर्ट करोगे तो you will be more और लेस लाइक पाकिस्तान। आपको डेफिनेटली पता होगा कि जो पाकिस्तान इकोनॉमी है वो बहुत बड़े क्राइसिस में है। क्यों? क्योंकि वो हर चीज इंपोर्ट कर रहे हैं। आप हर चीज इंपोर्ट नहीं करते, कोशिश किया जाता है कि जो चीजें तुम क्या कर सको अपनी कंट्री में बना सको, ठीक है, उन चीजों को तुम अपनी कंट्री में ही बनाओ। इसीलिए कंट्रीज क्या करती हैं, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की पॉलिसीज को अडॉप्ट करती हैं। और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की पॉलिसी को अडॉप्ट करने के लिए सबसे पहले जो कंट्रीज होती हैं वो क्या करती हैं, tariff का इस्तेमाल करती हैं। जितनी भी कंज्यूमर गुड्स की आइटम होती है उनके ऊपर, ज्यादातर के ऊपर जो बहुत ज्यादा महँगी है, ठीक है, उनके ऊपर लगा दिया जाता है हैवी टैक्सेस, ताकि लोग उनको कम से कम इंपोर्ट करें। अब वो कम से कम इंपोर्ट होगा और अपने देश के अंदर आपको चाहिए भी होगी वो सामान, तो आप कोशिश करेंगे कि अपनी ही कंट्री में उस चीज को बना लें, ठीक है। एक तो ये पॉइंट ऑफ व्यू होता है। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू टैरिफ्स को इंपोज करने का कंज्यूमर गुड्स के मामले में जो स्टूडेंट होता है वो होता है प्रोटेक्शनिज्म। अब ये प्रोटेक्शनिज्म क्या मतलब क्या है, प्रोटेक्ट करना। तो अगर मान लो एग्जाम्पल के लिए बात करता हूं कि लेट्स जस्ट सपोज कि इंडिया इस तरह की वाटर बॉटल्स बना रहा है, एग्जाम्पल है बस, और जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है वो इस तरह की बॉटल्स बना रहा है। अब ऑब्वियस सी बात है जब इस तरह की बॉटल्स इस मार्केट में एंटर करेंगी तो ऐसी बॉटल्स को लोग पूछेंगे नहीं, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये आएगी तो इस हिसाब से डोमेस्टिक इंडस्ट्री कभी ग्रो ही नहीं कर पाएगी। तो इसलिए जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो क्या करती हैं, प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी को अडॉप्ट करती हैं कि बाहर से आने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर इतने टैक्सेस लगा दो कि लोग उन प्रोडक्ट्स को लेके इस हमारी कंट्री में आए ही ना, ठीक है, जिससे कि डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। अभी तक मैं बातें कर रहा हूं tariff के फायदे की, है ना, लेकिन जैसा कि आप इतने समझदार हैं कि आप समझ सकते हैं कि कोई भी चीज के सिर्फ फायदे नहीं हो सकते और कोई भी चीज के सिर्फ नुकसान नहीं हो सकते, राइट। तो later on we will discuss कि इसके नुकसान क्या है। अब बात कर लेता हूं मैं आपसे कैपिटल गुड्स की। तो सुन, जनरली कैपिटल गुड्स के ऊपर कोई भी कंट्री, समझदार कंट्री कोई भी जो होगी वो कैपिटल गुड्स के ऊपर टैरिफ्स इंपोज नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी? इसके पीछे एक सॉलिड रीजन है। कैपिटल गुड्स का मतलब होता है एक तरीके से स्टूडेंट्स मशीनरी, राइट। मशीनरी जो होती है, और पहली बात जो डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड नेशन होते हैं उनके पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं होती कि वो मशीन्स वगैरह को बना पाए, तो जिसकी वजह से उनकी जो कैपिटल गुड्स की रिक्वायरमेंट होती है उसके लिए वो डिपेंडेंट हो जाते हैं दुनिया के जो डेवलप्ड देश हैं उन पे। कि जितने भी डेवलप्ड देश होंगे उन डेवलप्ड देशों पे आप डिपेंड हो जाते हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि इन मशीन्स के लिए आप क्या है, डिपेंडेंट है, ठीक है।
अब सरकार को पता है कि अगर इनके ऊपर टैक्सेस लगा दिए गए, ठीक है, तो इससे इनका इंपोर्ट हो जाएगा कम, लेकिन अगर इनका इंपोर्ट कम हो गया तो आपकी कंट्री की प्रोडक्शन कैपेसिटी कभी बढ़ नहीं पाएगी, राइट। इस वजह से कैपिटल गुड्स का जो इंपोर्ट होता है जनरली उनके इंपोर्ट के ऊपर क्या कर दिए जाते हैं, टैक्सेशन फ्री कर दिया जाता है, ताकि कोई भी कंट्री ज्यादा से ज्यादा मशीन्स बाहर के देशों से मंगाए, जिससे कि एटलीस्ट उनकी अपनी होम कंट्री की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो क्या हो सके, वो इंक्रीज हो। तो स्टूडेंट ये पॉइंट ऑफ व्यू होता है टैरिफ्स को लेके। तो प्रेजेंट जो हमारा चैप्टर है, इस चैप्टर में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि टैरिफ्स क्या है, किस किस तरीके से ये इम्पोज किए जाते हैं और जो भी आगे चीजें हैं। चलो इतना मीनिंग क्लियर हो गया, अब जरा पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। तो देखो यहाँ पे लिखा है the term tariff has been derived from the Italian word tariffa, which means a list of which means a list of prices, book of rates. मतलब वही हो गया कि, कि प्राइसेस का जो भी लिस्ट होगा। In Arabic tariff means to notify or announce. In the words of Dominic Salvatore, Dominic Salvatore के अपने से अगर जो भी स्टूडेंट्स इकोनॉमिक्स में इंटरेस्टेड होंगे तो आप लोगों ने इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर काफी सारी थ्योरीज पढ़ी होंगी, इनकी बुक भी आती है, राइट। तो a tariff is a tax or duty levied on the traded commodity, on the traded commodity, okay, uh, as it crosses a national boundary. Neoclassical economists view tariff as distortions to the free market, right? While international trade increases the number of goods that domestic consumers can choose from, it is it also decreases the cost of those goods through increased competition. देखो वो कह रहे हैं कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या करता है, इंक्रीज करता है कि डोमेस्टिक जो कंज्यूमर्स है उनके पास जो नंबर ऑफ ऑप्शंस है बढ़ जाएँगे, ठीक है। और ये इस चीज को भी इंश्योर करता है कि जब कंपटीशन बढ़ेगा तो देखो कंपटीशन में हमेशा आप याद रखना एक कंज्यूमर के तौर पे कंपटीशन में हमेशा you will get better quality, right, at reasonable prices. तभी तो मैं कंपटीशन लीड कर पाऊँगा, अगर महँगी प्राइसेस पे दूँगा तो मैं लीड नहीं कर सकता competition. With free trade, domestic industries can ship their products abroad. Still, tariff is used as the most common as well as popular form of protection in the actual practice. Under this form, duties are imposed on those commodities which compete or are expected to compete with the home produced commodities in the domestic market. जैसे कि हमने बोला कि tariff जो होते हैं वो कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से, ठीक है, कि जो डोमेस्टिक मार्केट है, डोमेस्टिक मार्केट के जो प्रोडक्ट्स हैं और जो सेलर्स हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जाए, क्योंकि फॉरेन से जब गुड्स आएँगे तो उनकी अच्छी क्वालिटी की वजह से आपकी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को हार्म हो सकता है, राइट। ठीक है, तो देखो आगे क्या रखा है, walls of tariffs are used not only by developing countries LDCs, ठीक है, but are also used by more advanced economies with developed industries. Tariffs are used by the in the countries to fulfill the following objective. अब हमें कुछ ऑब्जेक्टिव्स रखे हैं स्टूडेंट कि टैरिफ्स किस किस लिए हमारे पास जो है इंपोज किया जाता है। चलो वन बाय वन हर एक ऑब्जेक्टिव को पढ़ते हैं। Firstly, Tariffs are used to protect domestic industry. Okay, protect domestic employment against foreign competition. The possibility of increased competition from imported goods can threaten domestic industries. These domestic units may fire workers or move production abroad to cut costs, right? देखो होता क्या है कि अगर फॉरेन से गुड्स आएँगे तो मैं बार-बार एक ही चीज हाईलाइट कर रहा हूं, उनकी क्वालिटी की वजह से लोग उनके टुवर्ड्स इंक्लाइंड हो जाएंगे and it is very easy for you guys to connect with this situation. How many times आप मार्केट में जाकर के आप कभी गए हो और आपने बोला कोई ऐसा ब्रांड का शूज दो इंडिया नो, ज्यादातर हम प्यूमा, एडिडास, नाइकी, अगर हम थोड़ा स्पोर्ट्स में जाना चाह रहे हैं, अगर हम थोड़ा फॉर्मल सोचते हैं कि अगर चलो कि फॉर्मल शूज पहन लेने हैं तो या तो बाटा हम यूज कर लेते हैं, बाटा हो गया, और कौन सा ब्रांड आएगा जो फॉर्मल्स में आ जाएगा, बाटा हो गया, ठीक है, ब्लैकबेरी हो गया, राइट। इन शूज को हम एज एन फॉर्मल में देख लेते हैं, ठीक है। कपड़ों के अंदर भी सेम वही कहानी आ रखी है कि ज्यादातर हम कोशिश करते हैं कि जो ब्रांड्स हम ले रहे हैं वो सारे ब्रांड्स कहाँ के, फॉरेन के हैं, ठीक है। तो यही चीज है कि जब आपके वो वाले प्रोडक्ट्स आएंगे फॉरेन वाले तो उससे आपके डोमेस्टिक कंपटीशन को बहुत प्रॉब्लम होगी और बहुत सी इंडस्ट्रीज मार्केट से वाइप आउट हो सकती हैं और उन इंडस्ट्रीज में काम करने वाले जो लोग होते हैं, ठीक है, वो भी अनएम्प्लॉयड हो सकते हैं। तो यही पॉइंट हमारे पास लिखा हुआ है। सेकंड देखते हैं, Secondary tariffs are used to protect the interests of consumers in the economy. The government may levy a tariff on products that it feels could endanger its the, uh, government. So, uh, मैं देखता हूँ क्या लिखा हुआ है, endanger its population आएगा स्टूडेंट, राइट। ये जो पॉपुलेशन के लिए खतरा हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि हमारे पास क्या है, uh, मान लो जैसे हर एक चीज है, ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि साउथ कोरिया में place a tariff on imported beef from the United States if it thinks that the goods could be tainted with diseases. Further, United States once excluded beef from a certain region in Argentina where foot and mouth disease had attacked cattle. तो वो कह रहे हैं कि कुछ चीजें, जैसे आपको याद होगा ये सिचुएशन समझने के लिए आप कोविड नाइनटीन से एक एग्जाम्पल ले सकते हैं कि हमने पूरी तरीके से कोशिश की थी कि चाइना के साथ ट्रेड जो हो वो जितना ज्यादा हो सके बॉयकॉट किया जाए। रीजन क्या था स्टूडेंट? रीजन एक बहुत सिंपल सी बात थी कि अगर चाइना से कोई भी सामान आएगा तो पूरी पूरी पॉसिबिलिटी थी कि उसके साथ क्या आएगा, कोविड के जो भी वायरस है वो भी साथ में ट्रैवल करेगा। तो इस वजह से अगर कभी गवर्नमेंट को लगे कि किसी पर्टिकुलर कंट्री के अंदर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम चल रही है और उनसे वो सामान लाने की वजह से वो प्रॉब्लम हमारी कंट्री में भी आ सकती है, तो भी जो गवर्नमेंट्स हैं वो क्या कर सकती हैं, वो उस पर्टिकुलर चीज के इंपोर्ट के ऊपर टैरिफ्स लगा देंगे और कई बार तो बैन ही कर देती हैं कि भाई आपको ये चीज लेके आनी ही नहीं है, राइट। तो ये भी रीजन हो सकता है, ठीक है। आगे दिया है thirdly, the use of tariffs to protect infant industries can be seen by the import substitution. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि import substitution की जो स्ट्रैटेजी है इसको यूज किया जा सकता है क्या करने के लिए स्टूडेंट, डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट करने के लिए। देखो इसके ना दो फायदे हैं, मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ। देखो एक हो गया हमारे पास इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन और एक हमारे पास हो गया एक्सपोर्ट प्रमोशन, ठीक है। तो आगे एक्सपोर्ट प्रमोशन भी आ जाएगा, इसलिए मैं आपको यहीं पे क्लियर कर देता हूँ। तो अगर मैं आपसे बात करता हूं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की, क्या मतलब है इसका? देखो students, import substitution is a strategy by which a country promotes production of certain goods domestically earlier which were being imported. ठीक है, तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन किसी भी गवर्नमेंट के थ्रू अडॉप्ट की हुई वो स्ट्रैटेजी होती है जिससे कि आप क्या करते हैं, आप एक कंट्री के तौर पे प्रोडक्शन करते हैं अपने देश में, जो भी आपकी होम कंट्री होती है, आप उस होम कंट्री के अंदर राइट प्रोडक्शन प्रमोट करते हो ऐसी चीजों की जिनको आप पहले बाहर से इंपोर्ट कर रहे थे। इस लेक्चर के बिगिनिंग में ही मैंने आपको थोड़ा सा अंदाजा इस बारे में दिया था कि हर चीज के ऊपर फॉरेन कंट्रीज पर डिपेंड नहीं हुआ जा सकता, आपको at some point self sufficient होना ही पड़ेगा, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब ऐसा करके गवर्नमेंट क्या करेगी, ऐसा करके गवर्नमेंट एक तो डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बूस्ट करेगी। डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बूस्ट करने की वजह से आपकी जो इंडस्ट्रीज है उनको प्रोटेक्शन मिलेगी। अब उनको ये डर खत्म हो जाएगा कि फॉरेन से प्रोडक्ट आएंगे, तो उनको ये रहेगा कि हम अपने ही देश में बनाएंगे। एक तो ये फायदा, कंपटीशन इंटरनेशनल जो है वो वाइप आउट होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, जब आप इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करते हो तो ये क्या करता है, ये एक टेक्निक होती है टू सेव forex. ठीक है, तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन एक टेक्निक होती है जिससे कि आप फॉरेक्स को सेव कर पाते हो, राइट, आप फॉरेक्स बचा पा रहे हो, सो दैट आप इसको जो सबसे ज्यादा मतलब आपके लिए यूजफुल चीज है उसके लिए इस्तेमाल कर पाए, राइट, रेदर देन कि आप हर जगह इस्तेमाल कर रहे हैं, आप कोशिश करते हैं फॉरेक्स को सेव करने का, जिससे कि आप क्या कर पाओ, जो इसका बहुत प्रोमिनेंट यूज जहां पे है आप केवल इसको वहीं पे यूज करेंगे। ठीक है, मतलब वो चीजें जो आप अपने देश में नहीं बना सकते, कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, राइट, उस जगह पे इस्तेमाल करने के लिए आप ये काम करते हैं। तो that is called your import substitution. अगर मैं आपसे बात करता हूं स्टूडेंट एक्सपोर्ट प्रमोशन की, तो what do we mean by export promotion? तो एक्सपोर्ट प्रमोशन इससे थोड़ी सी एक अलग स्ट्रैटेजी है, strategy by which domestic production is ballooned up so that items can be exported to different nations. ठीक है, इसमें आप डोमेस्टिक प्रोडक्शन को इस तरीके से बढ़ाने की कोशिश करते हो ताकि आप क्या कर सकें, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा आइटम्स को फॉरेन के देशों में एक्सपोर्ट कर सके। अब ये टेक्निक या ये स्ट्रेटजी किसके लिए यूज की जाती है? टू अर्न फॉरेक्स। तो अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं किसकी, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की, तो इस स्ट्रैटेजी के थ्रू हम फॉरेक्स को सेव करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं एक्सपोर्ट प्रमोशन की, तो इसके थ्रू हम क्या करते हैं, फॉरेक्स को अर्न करते हैं, राइट। तो ये दो हमारे पास स्ट्रैटेजीज हैं जिनके थ्रू आप क्या करते हैं, मतलब अपने कंट्री के बैलेंस ऑफ ट्रेड को, अभी आगे एक चैप्टर आएगा ही जिसमें हम बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में पढ़ेंगे। तो इसका मतलब क्या होता है, आप जितना भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं इन अ ईयर, उसकी जो स्टेटमेंट तैयार की जाती है गवर्नमेंट के through, that is balance of payment. तो ये दोनों टेक्निक करके कोई भी कंट्री अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग कंट्री बना पाती है, राइट। चलो तो आगे पढ़ते हैं, हम क्या पढ़ रहे थे, ठीक है। So thirdly, the use of tariffs to protect infant industries can be seen by the import substitution strategy employed by many, uh, developing countries. The government of a developing economy will levy tariffs on imported goods in industries in which it wants to foster existence and growth. This increases the prices of imported goods. At the same time, it creates market for domestically produced goods while protecting those industries from being forced out through competitive pricing. It decreases unemployment and allows developing countries to shift from agriculture products to finished goods, right? ठीक है, अब फोर्थली देखते हैं क्या है।
Fourthly, barriers are also employed by developed countries to protect certain industries that are deemed strategically important, such as those supporting national securities. जैसे कि मान लो कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिनको अगर जिससे कि आपने उसके अंदर बात सिर्फ इतनी नहीं है कि तुमने फॉरेन की कंपनीज को आने दिया, बात कई बार आ जाती है कि उसमें तुम अपने देश की प्राइवेट कंपनीज को भी सर्टेन लेवल तक एंटर नहीं करने देते। वो इंडस्ट्रीज जिनके लिए अगर जिनकी थ्रू इंफॉर्मेशन लीक हो गई, डेटा लीक हो गया, तो आपकी नेशनल सिक्योरिटी जो है वो थ्रेट में आ जाएगी, राइट। जैसे कि आपको एग्जांपल दिया हुआ है कि मान लो डिफेंस की इंडस्ट्री है, अब कोई भी देश ये नहीं चाहेगा कि उसके डिफेंस की इंडस्ट्री में फॉरेन की कोई भी कंपनी आकर के एंट्री ले, कोई भी प्रोडक्ट फॉरेन का, क्योंकि इससे होगा क्या, उनको सारी की सारे इंफॉर्मेशन पता चल जाएगी कि किस तरीके के वेपन्स इस कंट्री के पास है, क्या स्ट्रैटेजी है, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स में ये वेपन्स दिए जाते हैं। तो वो इसलिए कोशिश करते हैं, हम इंपोर्ट करते हैं, import is a different matter than कि तुम सीधा के सीधा क्या कर रहे हो, अपने देश में उनको बोल रहे हो कि तुम आओ और प्रोडक्शन करो। तो समटाइम तुम इंपोर्ट कर लेते हो, ठीक है, लेकिन जो वर्ल्ड की कुछ डेवलप्ड कंट्रीज होती है वो तो उस, उसके लिए भी अगेंस्ट होती है, क्योंकि उनको चाहिए भाई हम डेवलपिंग कंट्री है, इंडिया हो गया तो वो डेवलपिंग इकोनॉमी है, तो उसे हो सकता है कि उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है तो हमें फ्रांस से, रशिया से, ठीक है, यूएस से, इसराइल से वेपन्स लेने पड़ जाते हैं, राइट। लेकिन जो ये डेवलप्ड कंट्रीज है ना स्टूडेंट्स, ये किसी भी कॉस्ट पे किसी और कंट्री से वेपन्स नहीं बाय करती मोस्टली, ठीक है। जैसे कि हमें दिया हुआ है कि जैसे वेस्टर्न यूरोप का पार्ट हो गया या यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, ये बिल्कुल भी नहीं एंट्री करनी थी, बहुत ज्यादा प्रोटेक्टिव है, राइट। चलो आगे में दिया हुआ है fifthly, countries may also set tariffs as a uh, retaliation technique if they think that a trading partner has not played well the rules. In other words, it is a retaliation का मतलब आप समझते हैं बदला लेना। तो in other words, it is done for countervailing the tariff imposition by other country. For example, if France believes that the United States has allowed its wine producers to stop the imports of its domestically produced sparkling wines, champagne for too long, it may levy a tariff on imported mint meat from the United States. If the US agrees to crack down on the improper labeling, France is likely to stop its retaliation. Retaliation can also be employed if a trading partner goes against the government's foreign policy objectives. A countervailing duty may also be levied in case of such imported commodities which are supported by their foreign for their home government through subsidies and bounties, right? So इसका मतलब क्या है कि कई बारी अपनी बात को प्रूफ करवाने के लिए कि भाई तुमने, जैसे अभी आपको इसका एग्जांपल मैं बेस्ट दे सकता हूँ। अभी आपको पता है कनाडा और इंडिया के बीच का जो टेंशन चला था, कितना दिक्कत हुआ, तो कनाडा वाज अबाउट कि भाई हम तो इंडियन स्टूडेंट्स को एंट्री नहीं करने देंगे, ये नहीं करने देंगे, वो नहीं करने देंगे। बस फिर एक बार क्या था, और यूके के साथ भी यही हुआ कि यूके ने भी यही बोला था, तो इंडिया ने कहा ठीक है अगर आप नहीं करोगे तो हम भी आपके लोगों को नहीं करने देंगे, इन्वेस्टमेंट्स नहीं करने देंगे, करो आप। अल्टीमेटली क्या हुआ, अल्टीमेटली फिर उनको सारे के सारे जो उन्होंने सैंक्शन लगाए थे वो हटाने पड़े। तो कई बार कंट्रीज, अब आप देखो, लेकिन ये वाली टेक्निक आप तब ले पाते हो, अडॉप्ट कर सकते हो जब आप उतने पावरफुल हो, क्योंकि अगर आप एक पावरफुल कंट्री नहीं हो तो ये टेक्निक आपके लिए काम नहीं कर सकती। दैट केस आपको थोड़ा सफर करना पड़ सकता है कि भाई वो कंट्री अडॉप्ट नहीं कर रही, आप भी नहीं करोगे, तो अगर आप इतने पावरफुल हो कि आपकी चीजें ऐसी हैं कि आप वो सामने वाले को चाहिए ही चाहिए, तब ये टेक्निक आप यूज कर सकते हो, ठीक है। आगे नेक्स्ट हमें दिया है finally tariffs are used to raise revenue for the government and to correct a balance of payment deficit, ठीक है। देखो अल्टीमेटली मुद्दा तो टैरिफ्स का यही होता है कि जो इंपोर्ट करेगा वो टैक्सेस देगा, तो सरकार का टैक्सेस बढ़े, और साथ ही साथ में अगर इंपोर्ट्स वगैरह हम आ, मतलब बैन करेंगे तो उससे कंट्री के इंपोर्ट्स कम होंगे, जिससे कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो मैंने कहा था अभी हम आगे लेटर ऑन चैप्टर्स में पढ़ेंगे, तो वो करेक्ट होने में हेल्प मिलती है।